अश्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद है अच्छे होंगे आज हमारा ये पहला ब्लोग बन रहा है दिस इस माइ फ़र्स्ट ब्लोग तो आज हमारे पास वो दो महान ग्रंथ है जिसे हमने खरीदा है और उसे हम अन्बॉक्सिंग करके आपको दिखाएंगे वो है डिजिटल स्रीमत भगवत गीता और डिजिटल संपुर्ण हनुमान इन दोनों ग्रंथ को पढ़ने मातर से ही हमारे जीवन के कठी नरास्ते सुगम हो जाते हैं और बहुत सारे लोग स्रीमत भगवत गीता को पढ़ते तो जरूर है लेकिन सुद्ध सुद्ध नहीं पढ़ पाते हैं और उसे पुन रूप से समझ नहीं पाते हैं इसलिए डिजिटल रूप दिया है ये व्लोग हम अपने घर के तीसरे मंजिले से बना रहे हैं और ये न है मौसम भी अच्छी है दोस्तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें कमेंट करें और सब्सक्राइब करें ये हैं हमारा स्रीमत भगवत गीता और संपूर्ण हनुमान जय स्री राण जय जय हनुमान दोस्तों ये है हमारा संपूर्ण हनुमान इसे हम अन्वाक्सिंग क इसमें कमपनी के तरफ से पैक होके आता है इसको हम लोग निकाल लेते हैं यहां से इधर रखते हैं और इसको भी निकालते हैं इस प्रकार से है यह अब ही कभर में पैक है इस तरह से यह देखिए इस प्रकार से है इसमें एक सब्सक्राइब भी मिलाए हुँ मैं पाल हनुमान है कि इसको हम रख लेते हैं भी यह बुक को निकालते हैं यह देखिए इस प्रकार से यह डिजाइन है और इसके साथ साथ हमें कुछ और कार्ट विले हैं यह देखिए इसको भी हम रख लेते हैं भी और इसे ओपन करते हैं इसमें देखते हैं क्या है ग्यान वज्र यह देखिए का नाम है ग्यान वज्र इसको हम आपण करते हैं कि इसमें भी कुछ है कि कि और कि ढ़िए कि पर है यह देखिए हमारा ग्यान वज्र यह है लोग इसका Cाम भी देखेंगे यह हनुमान जी का गदा ही एह समझ दिए इसको लोग रखते हैं भी यहां पर इसम देखते हैं क्या है चार्जर है जो कि हम इसको चार्ज करेंगे ज्यान वज्र को इसमें चार्ज करने करने का यहां से दिया हुआ है यहां पर इसका स्विच दिया हुआ है बटन है यहां पर इसको हम दबाए रखेंगे यह ओन हो जाएगा यह देखिए हमारा ज्यानवर्थ अन हो गया है हम लोग इस मंदित पर अगर इसको रखते हैं तो यह देखिए माहौन को बता रहा है इस मंदिर में अभी भारती हो रही है तो यह बता रहे है जिसकों मुच आएगे तो पाउंच भी कर सकते हैं और फिर से चाहेंगे तो सुन सकते हैं दोस्तों हमने पहले संपूर हनुमान को अन्बॉक्सिंग कर दिया है अब यह देखिए भगवत कीता को हम अन्बॉक्सिंग करने जा रहे हैं सेम उसी तरह से इसे भी हम खोलेंगे और देखते हैं इसमें क्या क्या मिला है यह देखिए दोस्तों सेम उसी प्रकार से हमें यह भगवत गीता का भुक्सिंग मिला है इसके साथ हमें एक यह फ्लोट मिला है जिससे हम क्रेशन जी का बांसुरी भी का सकते हैं और इसे चार्ज करने के लिए हमें चार्जर मिला हुआ है और एक यह वारेंटी कार्ड मिला हुआ है जो फ्लोट का है वान येर वारेंटी है इसको कवर से निकाल के देखते हैं जैज रेक्रेशन अच्छी तरह से डिजाइन एक बांस में पैक है इसे हम लोग निकालते हैं यह देखिए ठिक संपुन हनुमाल की तरह ही इसमें भी सारे पेपर मिल रहे हैं यह देखिए इसमें भी कुछ कार्ड जैं यह देखिए इसमें कुछ भजन दिये हुए हैं एक सो आठ भजन है इसमें जो हम सुन सकते हैं फ्लूट के माध्यम से इस पर जैसे ही टच करेंगे वह भजन हमें कि सुनने को मिलेगा इसे हम रख लेते हैं और इसको साइड करते हैं कि यह देखिए दोस्तों कि मारा भगवत गीता दोस्तों हम सभी जानते हैं कि भगवत गीता के अठारा अध्या है तो चलिए हम लोग फरस्ट अध्या में कुछ देखते हैं कि किस प्रकार से हम लोग फ्लूट का उप्योग करेंगे सबसे पहले हम लोग इस फ्लूट को अन करते हैं यहाँ पर दो सेकेंड दबाए रखेंगे यह फ्लूट अन हो जाएगा यह देखिए अन हो रहा है अब यह अन हो चुका है अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि कोई भी चितर पर हम लोग इसको टच करेंगे तो यह क्या इस फाउग देता है गनेश आर्ती पर हम लोग टच किया और यह आर्ती शुरूँ इसे हम लोग यहाँ से पाउज भी कर सकते हैं रोक भी सकते हैं अब हम लोग चाहेंगे गीता आरती सुनने के लिए तो उस पे टच करेंगे तो ये देखें पिर हम चाहेंगे कर सकते हैं रोक सकते हैं और अब हम लोग चाहेंगे कि अध्याएक को अगर हम लोग एक जगा से ही पूरा सुनना चाहेंगे तो ये संख का जो पहला चित्र है इस पर हम टच करेंगे तो यहां से हमारा अध्याय वन का जो स्लोक है वो शुरू हो जाएगा यह देखिए आप मिला पाएंगे यहां से हम लोग बाशुरी पर टच करेंगे तो यह देखिए यह हमें गा के सुनाती है पहला अध्याय का पहला स्लोक रहा कि हमें सुनना है और उसका हिंदी अर्थ भी जानना है तो हम लोग यहां पर वाल्ण पर टच करेंगे तो यह हमें संस्कृत में भी बताएगा और इसका हिंदी भी बताएगा दोस्तों ये फ्लोट इसलिए बनाया गया है क्योंकि बहुत सारे लोग सुध संस्क्रित नहीं पढ़ पाते हैं और नहीं सुध हिंदी को समझ पाते हैं तो इस फ्लोट के माध्यम से हम सुध उच्चारन भी करना सिखेंगे और हिंदी का अर्थ भी समझेंगे संस्क्रित का अर्थ भी समझेंगे और हिंदी का भाव भी समझेंगे उसे विस्तार से जानेंगे इसके लिए हमें ये फ्लोट मिला हुआ है तो चलिए देखते हैं इसमें सबसे उपर वाला बटन जो है सो अन अफ करने का है इसको हम दो सेकेंड दबाए रखेंगे और फिर छोड़ देंगे तो यह फ्लूट अन हो जाएगा यह देखें अन हो रहा है और फिर इसे अगर हम दो सेकेंड दबा के रखेंगे और छोड़ेंगे तो यह आफ हो जाएगा यह देखें आफ हो रहा है अब यह आफ हो चुका है कर दोड़ा है